इलेक्ट्रिक वाहनों की डिमांड को देखकर ज्यादातर ऑटोमोबाइल कंपनियाँ इलेक्ट्रिक सेगमेंट में प्रवेश की तैयारी कर रही हैं। ऐसे में भला रॉयल एनफील्ड कैसे पीछे रह सकती है? लिहाजा इटली के मिलान शहर में चल रहे आईसीमा मोटर शो में क्लासिक बाइक निर्माता कंपनी रॉयल एनफील्ड ने अपनी इलेक्ट्रिक हिमालयन बाइक के कॉन्सेप्ट वर्जन को पेश कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी इसके प्रोडक्शन वर्जन को अगले साल पेश कर सकती है। इस मोटरसाइकिल को हिमालयन के डिजाइन पर तैयार किया गया है। कंपनी ने इस कॉन्सेप्ट को हिमी नाम दिया है। हालाँकि इसके फीचर्स और स्पेसिफिकेशन को लेकर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। बताया जा रहा है कि यह बाइक सिंगल चार्ज में यह करीब 200 किलोमीटर की रेंज देगी। इवेंट के दौरान कंपनी ने एक वीडियो शेयर किया है। इसमें इस इलेक्ट्रिक बाइक को हिमालयन रेंज में दौड़ाते हुए दिखाया गया है। फिलहाल ये बाइक अभी टेस्टिंग फेज में है और समय के साथ कंपनी इसमें और भी कई बदलाव करेगी। वीडियो में जो बाइक दिखाई गई है, उसमें एग्जॉस्ट नोट की कोई आवाज नहीं सुनाई पड़ रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आगामी bike Royal Enfield Himalayan electric company की नई हिमालयन 450 पर आधारित होगी। इसमें ट्रांसपेरेंट विंडस्क्रीन, एक बैटरी के साथ मस्कुलर टैंक, एक scooped out rider only saddle, बड़े हैंडलबार और एक कॉम्पैक्ट रियर प्रोफाइल दिया जा सकता है। इसमें लाइटिंग के लिए एक ऑल सेटअप और एक अपमार्केट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को भी शामिल किया जा सकता है। बाइक में ऑफ रोड बायस्ड नॉबी टायर्स में लगे वायर स्पोक व्हील्स भी दिए जाने की संभावना है। हालाँकि इसके डायमेंशन की कोई भी जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। डॉट अनुमान है कि कंपनी इसमें पावरफुल बैटरी पैक और सिंगल इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल कर सकती है। इस इलेक्ट्रिक सेटअप की मदद से यह बाइक सिंगल चार्ज में 200 किलोमीटर की रेंज देने में सक्षम होगी। बाइक के इंजन वाले हिस्से में बड़ी बैटरी पैक को लगाया जा सकता है। साइड पैनल पर बाइक का नाम और ईवी बैजिंग को शामिल किया जाएगा। कंपनी के मुताबिक करीब 18 महीने इस बाइक की टेस्टिंग की जा रही है। उम्मीद है कि यह बाइक साल 2025 में लॉन्च की जा सकती है।